नमस्कार दोस्तों, फाइनली कल CUET PG के Score Cards जो है वो रिलीज़ हो चुके हैं, आउट हो चुके हैं। कल मैंने लाइव सेशन जो लिया था उसमें भी यही बताया था कि Score Cards या तो आज शाम को या फिर आज, मतलब कल शाम को या तो आज आउट हो जाएंगे। और वैसे ही हुआ, कल रात को जो अपना बहुत सारे बच्चों ने रात को ही देख लिए थे। अगर आपने नहीं देखा तो आप यहाँ पर क्लिक करके डाउनलोड प्रिंट Score Card पर क्लिक करके आप अपना Score Card देख सकते हैं। कुछ बच्चों को शुरू शुरू में प्रॉब्लम हुई ओपन कर किया है कि हमारा ओपन नहीं हुआ, लेकिन अब ऑलमोस्ट हर बच्चों का Score Card जो है वो दिख जाएगा। तो आप प्लीज़ पहले तो सबसे पहले जाके अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देख लो, अपना Score Card देखो और एक आइडिया, एक एग्जैक्ट आइडिया आपको लग जाएगा कि आपके एडमिशन हो रही है कि नहीं हो रही। मतलब एक जनरल आइडिया आपको मिल जाएगा, क्योंकि अगर एक कुछ रेंज से नीचे हैं या फिर कुछ बहुत ही ऊपर है मार्क्स तो फिर तो आपका पक्का एडमिशन हो जाएगी। कुछ एक अगर आपके काफ़ी कम आ रहे हैं तो फिर आपको बैकअप ऑप्शन के लिए देखना पड़ेगा। लेकिन क्या वो नंबर्स रहने वाले हैं जहाँ पे हम श्योर हैं कि हमारी जो कट ऑफ है वो सही है, हम हमको एडमिशन मिल जाएगी, या क्या Expected Cut off रहने वाली है, वो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों, ये DU LLB के लिए स्पेसिफिक वीडियो है। सो इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ Expected Cut off of DU ही बात करने वाला हूँ। मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी की LLB, जिसमें थ्री सेंटर्स हैं, लॉ सेंटर वन, लॉ सेंटर टू और कैंपस लॉ सेंटर। अब ये मुझे बताने की आपको ज़रूरत नहीं है कि कैंपस लॉ सेंटर की कट ऑफ हमेशा सबसे ज़्यादा हाई जाती है। क्यों जाती है, कैसे जाती है, क्या रीजंस है, क्या नहीं, वो इस वीडियो में हम नहीं डिस्कस करने वाले। लेकिन हाँ, जनरल ट्रेंड यही है। फिर उसके बाद बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो एल सी टू और एल सी वन को चूज़ कर लेते हैं। एल सी टू की भी कट ऑफ ठीक जाती है लेकिन सी एल सी से कम जाती है, और एल सी वन की मतलब ठीक ठीक जाती है, लेकिन अगर कंपैरिजन में तीनों के रिलेटिवली देखा जाए तो एल सी वन की कट ऑफ कम जाती है। उसका रीज़न एक ही है, क्योंकि ये इवनिंग कॉलेज है। अगर आप में से कोई भी इस मिथ में है कि इन तीनों कॉलेजेस में कोई डिफरेंस है, तो ऐसा कुछ नहीं है। बिल्डिंग का डिफरेंस ज़रूर है और कुछ नहीं है। इन दोनों की तो बिल्डिंग भी सेम है, इसकी सी एल सी की बिल्डिंग अलग है जो कि सबसे पुरानी बिल्डिंग है, जिसे ओल्ड बिल्डिंग कहा जाता है। इन दोनों की बिल्डिंग एक ही है जिसे न्यू बिल्डिंग कहा जाता है, उमंग भवन भी। सो कभी भी आप अगर विजिट भी कर रहे हो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लॉ फैकल्टी को, अगर आप एल सी वन और एल सी टू देखना चाहते हैं तो आप रिक्शा वाले भैया से कहेंगे कि हमें न्यू बिल्डिंग में जाना है, और अगर आपको सी एल सी देखना है तो आप उन्हें कहेंगे ओल्ड बिल्डिंग में जाना, जो कि सच में ओल्ड है और ये सच में न्यू ही है। तो मैं सिर्फ आपको इतना बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखो, आप DU LLB में जब भी अप्लाई करेंगे, अब जल्दी सी एस ए एस पोर्टल की रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएगी, तो सी एस ए एस पोर्टल के ऊपर रजिस्टर करना होगा।
आपके रैंक्स के अकॉर्डिंगली, नंबर्स के अकॉर्डिंगली आपको इन तीनों सेंटर्स में अलॉट हो जाएंगे। अगर आपका रैंक बहुत अच्छा होगा, हाई होगा और आपने फर्स्ट प्रेफरेंस में सी एल सी भरा होगा तो आपको सी एल सी मिलने के चांसेस होंगे। सेकंड, अगर आपने एल सी टू भरा होगा तो बाई चांस अगर फर्स्ट नहीं मिला तो फिर आपको एल सी टू मिल जाएगा। थर्ड, अगर आपने एल सी वन भरा होगा तो थर्ड मिल जाएगा। बहुत सारे बच्चे, मैंने खुद भी एल सी वन को फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखा था तो मुझे फर्स्ट चॉइस में, फर्स्ट लिस्ट में एल सी वन मिल गया। बहुत सारे बच्चों को L C one first choice होता है क्योंकि इसकी टाइमिंग्स बहुत ही फ्लेक्सिबल होती हैं, दो से आठ इसकी मॉर्निंग सुबह आठ से लेकर दो बजे तक, और इसका एक कोई एज पर्टिकुलर कोई टाइम होता नहीं है, आपके टाइम टेबल के ऊपर डिपेंड करता है। शाम तक भी क्लासेस चल सकती हैं, आफ्टरनून भी, मॉर्निंग भी, क्योंकि इनकी अपनी ही बिल्डिंग है। आ, यहाँ की जो बिल्डिंग है ये L C one L C two की, क्योंकि एक ही बिल्डिंग में क्लासेस लेनी है तो इनको फिर टाइम डिवाइड करना पड़ता है। ये दोपहर के दो से लेकर आठ बजे तक, आठ बजे तक एग्जैक्टली नई क्लासेस चलती, दो से छः तक ही ऑलमोस्ट चलती हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा कोई क्लास होगी तो सेवन थर्टी तक, बिल्कुल आठ बजे तक खींच के नहीं लेके जाते। और यहाँ भी सेम वही आठ से दोपहर के दो बजे तक आप फ्री हो जाएंगे। सो बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन ये है कि क्या हम साथ में पढ़ सकते हैं कोई और, जैसे एसएससी, यूपीएससी क्या साथ में किया जा सकता है? देखो, अगर तो आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग बच्चे हो, बहुत हार्ड वर्किंग बच्चे हो, टाइम यूटिलाइज करना सही से जानते हो, तो येस आप इस दो बजे के बाद आप कर सकते हैं। मतलब आप हो सकता है एसएससी की कोचिंग लेने चले जाएं शाम को, या फिर शाम को पढ़ जाएं। यूपीएससी एक डिफ़िकल्ट टास्क है, काफ़ी डिफ़िकल्ट टास्क है, लॉ के साथ साथ नहीं हो पाता, लेकिन हाँ एसएससी आप कर सकते हैं अगर आप काफ़ी हार्ड वर्किंग हो और आप कर लेंगे। मतलब अगर आपको बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा है कि हाँ मुझे करना ही करना है। Expected Cutt off की बात कर लेते हैं दोस्तों। मैं कैटेगरी वाइज कट ऑफ को डिस्कस करूँगा। जितने मैंने, अगर आपने मेरी पिछली Expected Cutt off की वीडियो देखी हो, उसमें भी मैंने यही बताया था, कहा था कि यार गाइज प्लीज़ अपने नंबर्स जो हैं वो कैटेगरी वाइज आप नीचे मेरे कमेंट बॉक्स में लिख दो। दो तीन चीज़ें मैंने बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व की। पहली चीज़ ये दोस्तों कि अगर मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करूं या किसी भी कैटेगरी की बात करूं, बहुत सारे बच्चे हैं जिनका 160 टू 170 लाई कर रहे हैं नंबर। मतलब मैंने ना एक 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 वो एक ऐसा ना एक क्रक्स सा बनाया कि 160 से लेके 180 तक ये एक ऐसा ऐसा Score Card है, ऐसे नंबर्स हैं जहां सारा कंपटीशन रहने वाला है। जिन बच्चों के इन रे, इस रेंज में नंबर आए हैं वो बच्चे मैं उनको ऑन द लाइन कहूँगा। ऑन द लाइन का मेरा मतलब ये है कि यहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों का इस रेंज में Score Card आया, इस रेंज में नंबर्स आए। अच्छा, वो कौन से बच्चे हैं जो टोटल सेफ रहे? जिन बच्चों के 200 प्लस मार्क्स आए हैं, हो सकता है आपके 232 आए हों, हो सकता है 210 आए हों, 220 आए हों, आप सेफ हैं दोस्तों। अनरिजर्व्ड कैटेगरी भी और बाकी कैटेगरीज भी अनरिजर्व्ड कैटेगरी है। किसी भी कैटेगरी में अगर आपके 200 प्लस आए हैं तो आप एक सेफ जोन में हैं, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको एडमिशन तो मिल ही जाएगी DU LLB में। फर्स्ट में बाय चांस, बाय चांस कह रहा हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन अगर बाय चांस फर्स्ट में नहीं मिली तो सेकंड में तो 100% मिल ही जाएगी। तो आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है। पर फिर से मैं वही कह रहा हूँ, जो मेन कंपटीशन है वो इस जोन में आ रहा है 160 टू 180। तो कैटेगरी वाइज हम कट कट ऑफ को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अनरिजर्व्ड कैटेगरी की बात कर लेता हूँ दोस्तों। टू हंड्रेड वाले मैं अभी नहीं कंसीडर कर रहा, ठीक है, टू हंड्रेड वालों को मैं बिल्कुल टॉप पे रख दिया, लेकिन जो वो लास्ट लीस्ट वाला नंबर है मैं उसको कंसीडर कर रहा हूँ। देखो मेरे अकॉर्डिंगली ना अनरिजर्व्ड कैटेगरी 180 तक एडमिशन हो जानी चाहिए। मतलब एक एक मुझे ऐसा लगता है कि 180 तक बच्चों को एडमिशन मिल जाएगी। थर्ड कट लिस्ट तक मैं बात कर रहा हूँ, हो सकता है फर्स्ट में ना मिले, आई एग्री, फर्स्ट में 200 वाले को मिल जाए, 180 या फिर 170 तक को भी मिल जानी चाहिए। मतलब 170 तक जो जो जिन बच्चों के अनरिजर्व्ड कैटेगरी में मार्क्स आए हैं उनको उम्मीद है कि कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूँ, ये 180 टू 170 वाले जितने भी अनरिजर्व्ड कैटेगरी वाले हैं या फिर इससे नीचे वाले हैं, गाइस अपना बैकअप ऑप्शन ज़रूर एक तैयार रखना। ऐसा ना हो कि आप बिल्कुल टोटली ही ये सोच के बैठे हो कि ले मुझे तो मिल ही जानी है। एक बैकअप ऑप्शन, अब बैकअप ऑप्शन के लिए हल्का सा, वैसे तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, लेकिन हल्का सा आपको इतना बता देता हूँ कि एक स्टेट यूनिवर्सिटी देख लो अपने, जैसे अगर एग्जांपल के तौर पे आप जिस भी स्टेट में रहते हैं वहाँ की जो अच्छी स्टेट यूनिवर्सिटी है लॉ की वो देख लो। अगर वो भी नहीं तो कोई अच्छी प्राइवेट यूनिवर्सिटी देख लो। देखो अच्छी देखना, प्राइवेट में देखो पैसे तो सब जगह लगेंगे लगेंगे मैं मानता हूँ, लेकिन पैसे अब दे ही रहे हो तो अच्छी जगह पैसे देना। तो प्राइवेट में सिर्फ और सिर्फ अच्छी वाली प्राइवेट चूज़ करना। अगर आप एनसीआर के आसपास रहते हैं तब आप मुझे Comment कर देना नीचे, मैं आपको बता दूंगा अच्छी एनसीआर में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़। लेकिन जहाँ भी आप अपनी स्टेट में भी अगर देखना चाहते हैं वहाँ पे प्राइवेट ही अच्छी यूनिवर्सिटी चूज़ करना। इसके बाद दोस्तों ओबीसी कैटेगरी की बात कर लेते हैं। ओबीसी कैटेगरी में दोस्तों जैसे मैंने कहा बहुत सारे बच्चे हैं 160 टू 170 वाली कैटेगरी में, ठीक है। यहाँ पे मेन कंपटीशन आ रहा है, यहाँ पे बहुत सारा बच्चा है। अब एक्सपेक्टेड मेरे अकॉर्डिंगली ना दोस्तों यहाँ पे इसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी यही 160 टू 170 वाले बच्चों की ही आसपास ही रहेगी, इसी की। मतलब हो सकता है कि ये 180 तक जाए क्योंकि कंपटीशन यहाँ बहुत ज़्यादा है। सो मेरे अकॉर्डिंगली ये ये जो 170 और 180 वाला मार्क्स है ना दोस्तों, ये एक बहुत ही डिसाइडिंग या फिर एक कंपटीशन वाला नंबर है। इन बच्चों में से अब किसको मिलती है, हो सकता है ये कट ऑफ जो है वो 175 तक चले जाए, हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा ही कंपटीशन हुआ तो 179 तक चले जाए, लेकिन रेंज ये इसी में कहीं ना कहीं करेगी। 170 हो सकता है, 180 हो सकता है। सो इसी में कहीं ना कहीं रेंज कर रहा है क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनके Score Card पे 180, 170, 160 के रेंज में आ रहे हैं। सो ओबीसी कैटेगरी को मैं कहीं ना कहीं इसी रेंज में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो आपके लिए भी वही कहना चाहूँगा दोस्तों कि एक बैकअप ज़रूर तैयार रखो। 200 वालों को बैकअप का इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, वो बिल्कुल फ्री रहें। डीयू या फिर बीएचयू में तो ऑफकोर्स मिल ही जाएगी एक ना एक, लेकिन ये जो बच्चे हैं जहाँ कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इनको ज़रूर एक ना एक बैकअप ऑप्शन सोचना चाहिए।
अब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात कर लेते हैं। देखो जितना मैंने डाटा कलेक्ट किया, बहुत सारे इसमें मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो 170 टू 180 लाई कर रहे हैं। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि सब बच्चे इसी में है, मेरा सिर्फ कहने का मतलब ये है मेजोरिटी ऑफ बच्चे स्टूडेंट्स जो हैं वो 170 और 180 में लाई कर रहे हैं E W S category. So इसकी कट ऑफ मैं 180 के अराउंड ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अब देखो ये, आप ऑफकोर्स आप जानते हैं ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मैं ये नहीं बता रहा कि 100% फैक्चुअल कट ऑफ यही आने वाली है, एक्सपेक्टेड है। तो मेरे अकॉर्डिंगली अब देखो 180 के राउंड का मतलब ये है कि 178 तक भी हो सकती है, ये 182 तक भी हो सकती है, 175 तक भी हो सकती है, 185 तक भी हो सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये इसी के अराउंड रेंज करेगी। इसीलिए मैंने कल की लाइव सेशन में भी यही कहा कि दोस्तों अपना पोर्टल ज़रूर ओपन करते रहना, ऐसा ना हो कि आप पोर्टल ही ना ओपन करें, क्योंकि मैं पहले भी कह चुका हूँ कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं थर्ड कट ऑफ के बाद भी यूनिवर्सिटीज़ बुला लेती हैं, एडमिशन ले लेती हैं, बहुत बहुत लेट एडमिशन्स भी हो जाती हैं, क्योंकि उसका रीज़न बहुत सिंपल है, मैं आपको बता देता हूँ। अ, क्या होता है ना दोस्तों कि जैसे एग्जाम्पल के तौर पे फर्स्ट कट ऑफ आई, फर्स्ट कट ऑफ में एक, एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ये डाटा है, ये एग्जाम्पल के तौर पे 100 स्टूडेंट्स हैं जिनके 200 प्लस मार्क्स आए हैं, तो यूनिवर्सिटी ने तो इन 100 स्टूडेंट्स को फर्स्ट कट ऑफ में डाल देना कि आ जाओ एडमिशन ले लो, लेकिन ज़रूरी ज़रूरी है कि ये सारे 100 के 100 एडमिशन डीयू में ही लेंगे। हो सकता है इन्होंने बीएचयू में लेना हो, हो सकता है लेनी ना हो, हो सकता है कोई और सब्जेक्ट में लेना हो। चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये फर्स्ट कट ऑफ में सिर्फ 50 बच्चों ने अपनी फ़ी पे की और 50 बच्चों ने एडमिशन डन कर दी, तो ये जो यहाँ पे 100 सीट्स थी उसकी 50 सीट्स तो तब भी बच गई। तो तब सेकंड कट ऑफ आएगी और सेकंड कट ऑफ में ये 50 प्लस और जो बाकी सीट्स हैं वो सब भी ऐड हो जाएंगी, तो सेकंड कट ऑफ में बहुत सारे बच्चे और ऐड हो जाएंगे। और हो सकता है बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो एडमिशन लेने के बाद बाद में कैंसिल कर देते हैं, फ़ी पे करने के बाद भी कैंसिल कर देते हैं, फिर वो थर्ड कट ऑफ में सीट्स जो हैं वो आ जाती हैं, थर्ड में भी बहुत सारे बच्चे ऐड हो जाते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो थर्ड में एडमिशन लेने के बाद या इन सारा कुछ प्रोसेस करने के बाद उनको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे लॉ तो करनी नहीं है यार, एलएलबी अच्छी डिग्री नहीं है, मुझे नहीं करनी है, कुछ भी ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ मैं ऐसे हंसी मजाक में, लेकिन एलएलबी बहुत अच्छी डिग्री है भाई, एलएलबी भी कोई बात नहीं करनी। तो अ, उनको लगता है कि एलएलबी शायद नहीं करनी है, कुछ और नहीं करना, वो सीट छोड़ देते हैं। तब एक एक करके हो सकता है 5 बच्चे और ऐड कर लें, हो सकता है 6 बच्चे और ऐड कर लें, यूनिवर्सिटीज़ वाले ऐड करते रहते हैं। सो पोर्टल ज़रूर ओपन करते रहना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं जिनकी एडमिशन काफ़ी लेट होती है लेकिन हो जाती है। तो उसके बाद दोस्तों एससी कैटेगरी की बात कर लेते हैं। अब एससी कैटेगरी में ना दोस्तों, अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी हो, वो मैंने परसेंटेज के अकॉर्डिंगली बनाई थी वीडियोस, मतलब इतने सालों का जो ट्रेंड चलता आ रहा है परसेंटेज के अकॉर्डिंगली, उसके अकॉर्डिंगली पुरानी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो बनाई थी। अभी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो बना रहा हूँ, ये अभी जितने भी स्टूडेंट्स ने मुझे डाटा दिया, मार्क्स बताए, सब कुछ उस बेसिस पे कट ऑफ बना रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एक्सपेक्ट बहुत ज़्यादा कर रहे थे मार्क्स, लेकिन एक्चुअल में उतने आए नहीं है।
अब एससी कैटेगरी के जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं एक्सपेक्ट कर पा रहा हूँ दोस्तों, वो 160 के अराउंड कट ऑफ एक्सपेक्ट कर पा रहा हूँ। हो सकता है, मैं फिर से कह रहा हूँ, ये नीचे हो सकता है ये 155 तक जाए, हो सकता है ये 165 तक जाए, लेकिन हाँ इसके अराउंड बहुत सारे बच्चों की आ रही है। अब ये मतलब सिर्फ इसी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, सिर्फ ऐसी कैटेगरी, इसकी कट ऑफ नीचे जाने के बहुत सारे चांसेस हैं। वन सिक्सटी जो है ये मैंने अपर लिमिट दी है कि मुझे ऐसा लगता है कि अपने माइंड में मैंने ऊपर सोच के दी है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एक्चुअल में ये कट ऑफ इससे नीचे ही जाएगी। तो जितना मैं एक्सपेक्ट कर पा रहा हूँ उतना मैं आपको कह रहा हूँ। अगर किसी बच्चे के 150 भी आ रहे हैं या फिर 140 भी आ रहे हैं, मैं उनको यही कहूँगा कि एक बारी अभी थोड़ा सा आप वेट करें, थोड़ी हिम्मत रखें। लेकिन बाकी जो एक सेफ स्कोर मैं आपको देना चाहता हूँ, जो मुझे ज़्यादा सबसे एक्सपेक्टेड लग रही है, वो 160 के आसपास ही लग रही है। एसटी कैटेगरी में दोस्तों, अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी हूँ उसमें भी मैंने कहा था कि अगर आपके 100 या 120 के आसपास आपके मार्क्स आ रहे हैं, तो ये लोअर लिमिट बता रहा हूँ, तो आपके जो है वो एडमिशन होने के चांसेस हैं। बाकी अगर आपके 150 हैं, 160 हैं, फिर तो शायद आपको कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, एडमिशन पक्की है। लेकिन ये लोअर लिमिट बता रहा हूँ, ये उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ जो इस रेंज में स्कोर कर रहे हैं। आ, लेकिन फिर वही बता रहा हूँ, ये जितनी भी मैंने रेंजेस बताई हैं, अगर एग्जांपल के तौर पे मैंने कहा कि एसटी कैटेगरी में hundred to two hundred, sorry one twenty तक जा रही है, ये वो रेंजेस हैं जिनको मैं इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कह रहा हूँ कि गाइस बैकअप ऑप्शन रखना, कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड में अपना एक बैकअप ज़रूर रखना, स्टेट यूनिवर्सिटी, प्राइवेट यूनिवर्सिटी या ड्रॉप लेना है या जो भी आपने सोचा है वो ज़रूर अपनी बैक ऑफ द माइंड में ज़रूर रखना दोस्तों, बहुत ज़रूरी है। ये ये रेंजेस वो बताई हैं मैंने, बाकी इनके ऊपर इन रेंजेस में आपको एडमिशन मिल भी सकती है, हो सकता है शायद अनफॉर्चुनेटली ना भी मिले, लेकिन अगर बाई चांस आपको नहीं भी मिलती तो दिल छोटा करने वाली कोई बात नहीं है दोस्तों। यूनिवर्सिटीज़ इतनी ज़्यादा हैं, लॉ की डिग्री कहीं से भी कर सकते हो। कल लाइव सेशन में मुझसे किसी ने पूछा कि सर क्या हम किसी और यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी से लॉ करके क्या हम सक्सेसफुल हो सकते हैं? गाइस सक्सेस होना यूनिवर्सिटी पे डिपेंड नहीं करता। मेरी बात सुनो, पता क्या है यार, स्कूल्स में ठीक है, हम प्राइवेट स्कूल्स की तरफ जाते हैं कि प्राइवेट स्कूल में बहुत अच्छा पढ़ाया जाता है, गवर्नमेंट स्कूल्स में नहीं पढ़ाया जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बेस बनना होता है। लेकिन द मोमेंट आप कॉलेजेस में आते हैं ना, कॉलेजेस में एट द एंड बच्चा वो सक्सीड करता है जो खुद ज़्यादा पढ़ता है, जो खुद हार्ड वर्क ज़्यादा करता है। कॉलेजेस, एजुकेशन सिस्टम सब एक बराबर ही है। तो मुझे बस मैं आपको यही कहना चाहूँगा। हाँ, अगर हाँ एक और क्वेश्चन पूछा था कि क्या कॉर्पोरेट लॉ में या कॉर्पोरेट लॉयर आप बनते हो, आ, तो उसमें क्या यूनिवर्सिटी का कुछ रहता है रोल कि यूनिवर्सिटी से आपको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी? येस, उसमें रहता है। अगर एग्जांपल के तौर पे आप कॉर्पोरेट किसी कंपनी में जाते हैं, एक तरफ डीयू का स्टूडेंट है और एक तरफ बिल्कुल कोई और कोई कोई छोटी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है, तो वो किसे प्रेफर करेंगे? डीयू वालों को, उसमें ज़रूर रहता है। बाकी अगर आप जुडिशरी में जाते हैं और किसी में जाते हैं, कोई फ़ायदा नहीं, कोई वो डिफरेंस नहीं आता।
और अगर बाई चांस आप लिटिगेशन में भी जाते हैं तब भी किसी ने आपसे यूनिवर्सिटी नहीं पूछनी, सिर्फ आपके स्किल देखने हैं। स्किल जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। सो बहुत ज़्यादा निराश होने की ज़रूरत नहीं अगर आपके नहीं हो रहे। अगर हो रहा है तो congratulation, all the very very best दोस्तों। पोर्टल्स पर जल्दी आपको रजिस्टर करना होगा, जैसे ही करना होगा मैं आपको बता दूंगा, और जल्दी से जल्दी रजिस्टर कर लेना, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो फिर वो मिड एंट्री में जाएगी, उसमें आपको दिक्कत होगी बहुत ज़्यादा। मैं वो नहीं चाहता कि आप सबके साथ हो। बाकी कोई भी डाउट हो या कुछ भी हो आप मुझे इंस्टाग्राम पर K U N W R underscore zero eight zero eight वहाँ पे कमेंट कर देना, या फिर आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना। ये वीडियो आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी, और कोई भी जानकारी या कुछ भी आप पूछना चाहते हो please comment down below. Subscribe कर सकते हैं टू Garry Amritsaria ऐसी और बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए। इस वीडियो के लिए रखते हैं दोस्तों, नमस्कार।